प्लीज सब्सक्राइब और हिट बेल आइकन तो गेट वीडियो नोलफिकेशन फ्रम रेसिपी काउंटर हलो व्यूवर्स इस वीडियो में आपको तिलकूटू के आलू बनाना बताने वाली हूँ सबसे पहले इसके लिए हम एक पैन में दो टेबल स्पून ओयल लेंगे उस ओयल को हम गरम होने देंगे जैसे ही वो गरम होगा हम उसमें आधा चमच के करीब जीरा डाल देंगे जीरा क्राकल होने तक का इंतजार करेंगे जैसे ही वो क्राकल होगा वैसे हम उसमें हरीमिर्ष डाल देंगे बारीक कटी हुई हम उन दोनों को भून लेंगे फिर उसमें हम आधा इंच कटी हुई अदरक डालेंगे छोटी छोटी कटी हुई अद्रक डालेगा जिससे वो बाइट में आती है तो बहुत अच्छा फ्लेवर देती है फिर इसमें हम दो बड़े चमच के करीब उटू का आटा डालेंगे अब इसके बाद हम इसे तेल में अच्छे से मिला लेंगे दीरे दीरे करके भून लेंगे इसे जिससे ये अच्छे से तेल में मिल जाए और सारा का सारा जो सबजी हमने डाली है जो जीरा डाला है वो इसमें मिल जाए देखिए कैसे तेल छोडने लगा है एकदम अच्छा भून चुका है जैसे ही ये भून जाएगा हम इसमें उबले कटे हुए दो आलू डालेंगे लंबे-लंबे कटे हुए आलू डालना तो जादा अच्छा रहता है नहीं तो बड़े अगर आलू होते हैं तो वो अच्छे से मसाला अपने उपर लपेट नहीं पाते हैं और एक अच्छी कोटिंग इवन कोटिंग नहीं आती है तो कोशिश कीजेगा कि आप पतले कटे हुए आलू इसमें इस्तमाल कीजेगा जैसे ही ये भून रहा है हम इसे दीरे-दीरे भून लेंगे इसमें एक चमच के करीब हम सेमन अमक डालेंगे पिर इसके बाद हम इसे मिला लेंगे दीरे-दीरे भूनने दीमी आज पर भूनिएगा नहीं तो ये जल जाएंगे आरे अब हम इसके बाद इसमें एक चमच के करीब काली मिर्च डालेंगे काली मिर्च अगर आप लाल मिर्च इस्तमाल करते हैं वरत्मे खाते हैं तो आप डाल सकते हैं अब हम फ्रेशनस के लिए इसमें कटी हुई हरी दुनिया डालेंगे उपर से सेसमे सीज डालेंगे यानिकी सफेद तिल सफेद तिल डालने से इसमें बहुत अच्छा बाइटीनेस और फ्लेवर आता है अब उसे मिलाने के बाद हम इसमें खट्टे पन के लिए नीबू डाल देंगे नीबू डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे मिलाने के बाद हम इसे दीमी दीमी आज पर तब तक गुनेंगे जब तक यालू कुरकोरे नहीं हो जाती ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस पर गोल्डन गोल्डन और ये बन गया है आप इने तिल डाल कर सर्फ कीजिए गर्म गर्म खाईए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक, कमेंट और शेर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल रेसेपी काउंटर को सबस्क्राइब कीजिएगा थैंक यू